नमस्कार, JBT Entertainment चैनल में आपका स्वागत है और मैं हूं आप सभी के साथ Ankita. Diljit Dosanjh Coachella Valley Music and Arts Festival 2023 में परफॉर्म करने वाले पहले इंडियन आर्टिस्ट हैं। इस इवेंट की कई वीडियोस क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस दौरान सिंगर के एक वीडियो पर विवाद खड़ा हो गया है। दरअसल दिलजीत पर कुछ यूजर्स ने भारतीय झंडे का अपमान करने का आरोप लगाया था। इस पर सिंगर ने भी रिएक्ट करते हुए ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया है। दरअसल दिलजीत का coachella फेस्टिवल से वायरल हो रहे एक वीडियो में परफॉर्मेंस खत्म करते हुए दिलजीत एक लड़की की तरफ इशारा करते हैं जिसके हाथों में भारतीय झंडा था और वो कहते हैं कि ए मेरी पंजाबी भाई भरवा लई मेरे देश दा झंडा लाई खा दिया कुड़ी, ए मेरे देश लई नकारात्मकता टन बचाओ, म्यूजिक सेरिया दा सांझा। आपको बता दें कि पंजाबी में कही गई दिलजीत की इस बात का हिंदी में मतलब है कि ये मेरे देश का झंडा लेकर चल रही है, मेरे सभी पंजाबी भाइयों और बहनों के लिए, ये मेरे देश के लिए। नकारात्मकता से दूर रहे, म्यूजिक सबका है। दिलजीत को इसी वीडियो के लिए कुछ यूजर्स ट्रोल कर रहे हैं और उन पर देश के झंडे का अपमान करने का आरोप लगा रहे हैं। coachella ऑडियंस के साथ दिलजीत की बातचीत का एक वीडियो शेयर करते हुए एक ट्विटर यूजर ने आरोप लगाया कि diljit dosanjh ने एक लड़की पर अमेरिका में एक म्यूजिक परफॉर्मेंस के दौरान भारतीय झंडा लहराकर नफरत फैलाने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि नफरत मत फैलाओ, संगीत सबका है, किसी एक देश का नहीं। diljit dosanjh, क्या भारतीय तिरंगे के लिए आपके मन में कोई सम्मान नहीं है? वहीं अब दिलजीत ने ट्रोलर्स को करारा जवाब दिया है। उन्होंने पंजाबी में ट्वीट किया कि फेक न्यूज़ और नकारात्मकता मत फैला, मैं किहा ए मेरे देश दा झंडा है, ए मेरे देश लई, मतलब मेरी ए परफॉर्मेंस मेरे देश लई। जे पंजाबी नहीं आंदी तो गूगल कर लिया करो यार। किन के coachella एक बड़ा म्यूजिक फेस्टिवल आ ओथे हर देश दा लोग आंदे ने, इसलिए म्यूजिक सब दा सांझा है। सही गल नूं पुत्थी किवें घुमाना कोई थोड़े वारगिया तो ने सीखे। वेल, आपकी इस रिपोर्ट पर क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और Entertainment से जुड़ी ऐसी ही खबरों को देखने के लिए आप जुड़े रहें JBT Entertainment चैनल के साथ। नमस्कार।